गाड़ी ठोकनी नहीं है। चोईक वह तो बे copy है। उसको तो गाड़ी ठोकनी है। तो गर से गाड़ी ठोकनी आए। तो इंडिकेटर ना दना तो गलती होती है। … और के बन ना करना उससे भी बड़ी गलती होती है। कि आप 120 किलोमेटर जा सकते हुए गंटे में इसी स्पीड पे हैं तो महां से अंदर जा लगो कि कितनी स्पीड फास्ट होगी आप आ रहे हो 120 बगा के गाड़ी को और इन इट पे आपका टायर चड़ेगा और फिर आप टेक ओफ कर जाओंगे हेलो गाइज अनिके जांगिट के को ने वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जब आप हाईवे पे गाड़ी चला रहे होती है तो अपनी गाड़ी को भगाती कैसे हैं यानि कि बस रेस का पंजदवादी और भगाती बगात के वागत उसको कंट्रोल कैसे करते हैं उसके कुछ टिपस दूँगा आपको और साथ में जब आप हाईवे पे ओवर टेकिंग करती हैं तो उसके लिए आपको कुछ टिपस आज की इस वीडियो में आपको दूगा तो चले शूरू करते हैं तो एक तो देखिए जैसे अभ कि प्रूपर जो बड़ा हाइवे होता है वो नहीं है तो अगर आप ऐसे हाइवे पर आ रहे हो तो कोशिश करो कि ज्यादा तेज ना पखाऊ एनकी 100 ठीक है 100 से उपर मत जाओ तो ऐसे हाइवे पर क्योंकि हाइवे इतने अच्छे नहीं होते हैं और जगए जगए आपको इसलिए आप ज्यादा देज निवा सकते हैं यहां पर सेफ नहीं है और यह देखें मैं क्यों मना करता आपको देखें अभी यहां पर इस रोड पर यहां पर कीट यहां पर पड़ी और यह कीट पीछे पड़ी थी आप आ रहे हो 120 बगा के गाड़ी को और इन पर आपका टायर चड़ेगा और फिर आप टेक ओफ कर जाओंगे तो ऐसा निकरन यहां पर यहां पर जगद होती है ऐसे भी पगड़ सकते हो तो सेम बात है लेकिन अच्छे से ओल करना है स्टेरिंग वील सेट वैल्ट भी आपके लगी होनी चाहिए बहुत से लोग सीट वैल ने लगाते हैं और यह आपके दोनों उपन होने चाहिए मैंने लेखाया आज अज भी 2022 में भी बहुत से लोग बंद करके चलते हैं मैंने आज यह एक आदि में देखा उसके दोनों वारियम फोल्ड थे तो ऐसा नहीं करना है यह वारियम आपके गड़ी में दिये गए इनका यूज कीजिए अगर माले पीछे से को आपको ओवर्टेक करना चाहता है य 220-140 भगार हो आप अपनी गड़ी को या इससे भी ज्यादा तो उस वक्त आपको अपनी डिस्ट्रेक्शन बिल्कुल कम कर देनी है यानि कि जैसे अगर लौड मुजिक बजा रखा है तो उसकी वोल्यूम थोड़ा कम कर देनी है या बंद कर सकते हूं जो कि बहुत ज्याद मैं तो कोँगा कि आप बंदी कर दो हाई स्पीड पे चोगी आपका फूकस रोड को होना चाहिए आपका फूल फूकस या फूल अटेंशन रोड को होना चाहिए ना कि किसी ओड़ चीज में अगली बात अगर आप किसी को ओवर्टेक्शन चाहते है उसके लिए आप दूस ऐसे करना है to क्योंकि जैसे आप हाइवे पे जा रहे हो आपके हैं तो Creed इंडिगेटर यह देखिए आप भी बंद नियुक्ति है आपको प्रॉपर इस ट्रेंग विल घुमाना होता है तब इंडिगेटर बंद होता है बहुत सो लोग बंद नहीं करते मैंने देखा है इंडिगेटर जल रहा है गाडियों में भी जली रहा है तो ऐसे निकरना अगर अगर आप सो से उपर गाड़ी भगा रहे हो तो आपको प्रूपाइट श्रेंग विल होल्ड करना है अच्छे से इस पर जूलना नहीं है कभी भी जैसे मालेजिए आप 120 बगा रहे हो तो आपकी स्पीड काफी है या आप यह देखो कि आप 120 किलोमेटर जा सकते हो गंटे में किसी स्पीड पर तो महां से अंदर जा लगो कि कितनी स्पीड फास्ट होगी तो इसको अच्छे से ओल्ड करना है हलके से में ही आपकी गाड़ी बहुत दूर चल जाती है यानि की काफी टरन हो जाती है आपकी गाड़ी है देखें मैं आप से हाइवे पे तो इसलिए आप किसी को ओवरटे कर गया रहा है और वह आपके सामने आने वाला है तो आपको अपनी गाड़ी पहँद करना है कर दो एसे निकरना है थोड़ी सी समझदारी दिखाने हैं आपको सोचना है कि जब वह सामने वाल आपको दिख रहा है वह ओवर टेक करके आ रहा है उसको उसने तो ध्यान देनी है में बात ही है गाड़ी ठोकनी नहीं है चोकि वह तो बे पूप आपको जगए देने आगर को तो चलिए थोड़ा ओवर टेकिंग के टिप्स देता हूं आपको तो अभी देखना आपकी कैसे किया जाता है तो देखे भी सामने से कुछ आ रहा है मैं और टेक नहीं करूंगा अगर वह ब्रेक लेता एक दम से तो फिर आपको भी इमिडेटली ब्रेक लेने हैं आप उससे पहले हों देना है आप मेरेबं करना है मैं दिया इसको हों दिया में ज्राइफ हेल अपने honorable अर अपने में रहों ब्रेक दिस्टेंस बना लो जपाब 5 टो तो उसको देखके काफी डिस्टेंज पहले यही आपको अपना लेंज चेंज खर दिना होता है जैसे अभी मैं यहां पर करूँगा यहां यहांपर रैट में तो इस त्रेके से आपको ओटेग करना होता है तो चलिए कर इस अदि किसी और इंट्रेस्टिंग और यूजफुल विडियो मेending thank you so much for watching, bye